हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। सो दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि जो फ़ीस पेमेंट है उसके बारे में आप बताइए कि कितनी फ़ीस लगेगी, किस राउंड में कितनी फ़ीस होगी, कितनी फ़ीस रिफंडेबल है, कितनी फ़ीस रिफंडेबल नहीं है। और दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कुछ गलती मत करना, अदरवाइज़ आपकी फ़ीस चली जाएगी, क्योंकि इसमें सिक्योरिटी डिपॉजिट भी लगता है और आपकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी लगती है। तो मैं आपको कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें बताएंगे कि आप जब counselling करो तो उन चीज़ों को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है दोस्तों, otherwise you will lose your money in registration also. So दोस्तों, ये वीडियो है नीट की counselling के लिए। जो भी बच्चे राउंड वन, राउंड टू जो स्टेट की counselling करने जा रहे हैं वो सभी बच्चे इस वीडियो को देखें, क्योंकि दोस्तों आपका पैसा अगर चला जाएगा तो फिर बहुत लंबा प्रोसेस है उस पैसे को वापस ले आने को, और अगर उसमें कुछ प्रोसेस भी होगा तो उसमें डिडक्शंस आपके बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। तो नीट की क्लियर गाइडलाइन आपको नीट के Official notice से मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आपको कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है जिससे कि आपका फ़ीस का रजिस्ट्रेशन में जो कोई प्रॉब्लम ना हो, और अगर आपका counselling में मान लो अलॉटमेंट होता है या नहीं होता है उस हिसाब से आपकी जो फीस है उसको रिफंड हो जाए। तो दोस्तों, जैसे कि आपको स्क्रीन पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ कि क्या वो, अ, नोटिस है इनका और उसमें क्या चार्जेस हैं। सो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि what are the various fees to be paid at the time of registration, जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि आपके क्या-क्या चार्जेस होंगे जब आप फ़ीस पेमेंट करोगे। तो दोस्तों देखो, इसमें साफ-साफ लिखा है what are the various fees to be paid at the time of registration. तो उसमें साफ-साफ लिखा है at the time of registration student have to pay two kind of fees. मतलब आपको दो तरह की फ़ीस होनी होगी, या तो आप डीम्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहे हो या आप ए आई क्यू कोटा से एडमिशन ले रहे हो। तो ये मैं बता रहा हूँ कि जैसे अगर आप, अ, राउंड वन या राउंड टू की counselling में जा रहे हो और डीम्ड यूनिवर्सिटी में जा रहा हो, तो दोस्तों डीम्ड यूनिवर्सिटी की अलग से फ़ीस होती है और ए आई क्यू की अलग से होती है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ दोस्तों। तो आप देखना, अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के अप्लाई कर रहे हो तो आपको नॉन रिफंडेबल फ़ीस होगी पाँच हज़ार रुपये, वो आपको जमा करानी पड़ेगी। तो मान लो आप किसी डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई करने जा रहे हो तो you have to pay five thousand और ये पैसा आपको नॉन रिफंडेबल होगा, मतलब आपको वापस नहीं मिलेगा। एंड सेम फॉर ऑल कैंडिडेट, तो इसमें सारे कैंडिडेट के लिए सेम है कि चाहे वो जनरल का हो, OBC का हो, SC का हो, st का हो, पीएच का हो या एक्स सर्विसमैन, कोई भी स्टूडेंट हो या कैसा भी स्टूडेंट हो, उन स्टूडेंट्स के लिए, अ, सारी कैटेगरीज में जो ये पाँच हज़ार रुपये अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए जा रहे हो तो आपको ये रिफंड नहीं होगा। उसके साथ साथ आपको एक पैसा और देना पड़ेगा कि आपको, अ, सिक्योरिटी डिपॉजिट देना पड़ेगा। अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो पाँच हज़ार रुपये तो आपको नॉन रिफंडेबल होगा। उसके अलावा आपको refundable security amount two lakh rupees जमा करानी पड़ेगी। तो ये रिफंडेबल मनी होगी। इसमें भी एक कंडीशन है दोस्तों, लिखा हुआ है साफ साफ, any candidate opting for deemed university will have to pay five thousand non refundable fees plus two thousand, uh, two lakh rupees refundable security amount at the time of registration. तो जिसमें क्या होगा कि जैसे आपको, आपने किसी डीम्ड यूनिवर्सिटी में आपने डिसाइड कर लिया कि आपके मार्क्स लगभग बीच के मार्क्स है और आप डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए एमबीबीएस के लिए जा रहे हो, तो आपको करना क्या है, पाँच हज़ार रुपये जमा कराओगे वो आपको रिफंड नहीं होगा, और जो टू लाख रुपीज़ है वो आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट देना पड़ेगा, मतलब अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो आपके पैसे वापस हो जाएंगे या आपका किसी तरह से नंबर नहीं आता है। लेकिन अगर आपने वो कॉलेज ज्वाइन कर लिया और उसके बाद अगर आप बोलोगे कि अब मुझे सिक्योरिटी रिफंड चाहिए तो उसमें वो बहुत प्रॉब्लम करते हैं और वो पैसा रिफंड नहीं करते हैं। तो डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए साफ साफ रूल जो मैंने आपको बता दिया, पाँच हज़ार तो नॉन रिफंडेबल हो गया और refundable security deposit two two lakh rupee हो गया। ये डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ अलग से लेती है। अब बात करते हैं दूसरा दोस्तों कि अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटी में नहीं अप्लाई करना चाहते और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो fifteen percent A I Q quota या में अप्लाई करना चाहते हैं तो उसकी फ़ीस दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पे है। उसमें देखो दोस्तों लिखा हुआ है कि non refundable registration charges one thousand for U R category और बाकी सभी कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपको नॉन रिफंडेबल हज़ार रुपये जमा कराने पड़ेंगे। तो ये है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का जो fifteen percent all India quota में जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज आते हैं और जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी आती है उसमें आगे आपके सामने सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में क्या आ गया दोस्तों, डी यूनिवर्सिटी भी आ गई, ए एम यू भी आ गई, बी एच यू भी आ गया और जामिया मिलिया इस्लामिया भी आ गया तो और ए एफ एम सी आ गया और ई एस आई आ गया। तो इन अगर सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी या स्टेट या ए आई क्यू कोटा के जो fifteen percent A I Q quota के हैं उनमें किसी कॉलेज के लेकर आप counselling में जा रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ आपको जनरल कैटेगरी में हज़ार रुपये देने पड़ेंगे और बाकी कैटेगरीज को सिर्फ पाँच सौ रुपये फीस जमा करानी पड़ेगी। उसके अलावा दोस्तों ten thousand rupees security deposit होगा जनरल कैटेगरी के लिए और, और कैटेगरी के लिए पाँच हज़ार रुपये। तो सपोज अगर मैं ऐसे बता के चलता हूँ आपको छोटी सी कैलकुलेशन, आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपको ग्यारह हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, हज़ार रुपये नॉन रिफंडेबल होगा, दस हज़ार रुपये आपका रिफंडेबल मनी होगा। उसी प्रकार दोस्तों अगर आपका, अगर आप O B C, S C और st और ph category से हो तो आपको पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन में देना पड़ेगा और पाँच हज़ार रुपये आपका, आ, ये पाँच सौ रुपये होगा, ये नॉन रिफंडेबल होगा और ये आ, जो फाइव थाउजेंड है ये रिफंडेबल होगा। तो जैसे उन्होंने एग्जांपल देखिए बता रखा है यहाँ पे कि if any U R candidate opting for central university he has to pay हज़ार प्लस टेन थाउजेंड, मतलब ग्यारह हज़ार रुपये देने पड़ेंगे और जो दूसरी कैटेगरी के बंदे हैं वो पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो दोस्तों ये है रजिस्ट्रेशन की फ़ीस। और उसके बाद दोस्तों जैसे अगला क्वेश्चन है एक बच्चों का जो मैंने आपके सामने स्क्रीन पे रखा हुआ है वो है कि in case candidate had to apply for both A I Q and deemed university and what amount should pay for. जैसे एक बच्चा है वो बोलेगा सर मैं ए आई क्यू कोटा भी counselling में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ और डीम्ड यूनिवर्सिटी में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ, तो मुझे कितनी फ़ीस देने पड़ेगी। तो उसमें लिखा हुआ है no in such cases candidate has to pay only higher fees deemed university fees and plus security deposit. जैसे कि आप बोलोगी सर मैं दोनों जगह अप्लाई करना चाहता हूँ, डीम्ड यूनिवर्सिटी में और सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ए आई क्यू कोटा दोनों के हिसाब से, तो आपको दोनों में से हायर देना पड़ेगा। और हायर की बात करते हैं तो आप खुद को पता है कि भाई जो हायर है वो फीस तो आ, इसकी डीम्ड यूनिवर्सिटी की है, तो आपको पाँच हज़ार और दो लाख रुपये, तो दो लाख पाँच हज़ार रुपये आपको जमा कराने पड़ेंगे, तब आप डीम्ड यूनिवर्सिटी और ए आई क्यू दोनों का एक साथ पार्टिसिपेशन कर सकते हैं। तो सिंपल सा मैंने आपको चीज़ बताई, कन्फ्यूजन होने की जरूरत नहीं है।
If you are applying for AIQ quota colleges और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस, तो अगर आपको, अगर आप जनरल से हो तो पाँच हज़ार आपको टोटल पे करने पड़ेंगे ग्यारह हज़ार रुपये, और अगर आप SC, ST और OBC कैटेगरी से हो तो आपको पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये जमा कराने पड़ेंगे। अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटी भी साथ में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जो नीचे वाली फ़ीस है ये पेमेंट नहीं करनी है, आपको सिर्फ डीम्ड यूनिवर्सिटी की फ़ीस ही पे करनी होगी दो लाख पाँच हज़ार रुपये। इसमें आप दोनों तरह की counselling कर सकते हो। तो इसमें पाँच हज़ार रुपये होगा वो तो नॉन रिफंडेबल होगा, और टू लाख रुपीज़ होगा जो, अ, रिफंडेबल अमाउंट होगी। उसके अलावा दोस्तों अगला जो क्वेश्चन बच्चों ने पूछा हुआ है, अ, कि आप में कि इसमें पूछा हुआ है कि एक बच्चे ने ये पूछा था कि सर इसमें जो फ़ीस जमा होगी वो कैसे होगी। तो दोस्तों फ़ीस का ऑनलाइन मोड होगा, तो आप ऑनलाइन फ़ीस भी जमा करा सकते हैं रजिस्ट्रेशन के टाइम, और वहाँ पे आप अपनी डिटेल दे सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आऊँगा कि किस तरह से आपको फ़ीस की पेमेंट करनी है और क्या-क्या डिटेल्स हैं उन सब क्वेरीज़ के लेके आऊँगा। अगर आपकी कोई और क्वेरी है प्लीज़ कमेंट में आपको अपनी क्वेरीज लिखिए, मैं आपकी क्वेरीज़ का रिप्लाई जल्दी से जल्दी करूँगा। सो ऑल द बेस्ट दोस्तों, ये थी डिटेल फ़ीस की जो मैंने आपको बता दी थी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नई डिटेल के साथ।